सूट के गला जिसकी चौड़ाई ज़्यादा हो उसे कम कैसे करें, इसका तरीका आज मैं बताऊंगा। ये देखिए, ये स्टोन का काम दिया हुआ है और यहाँ पे देखिए ये सवा सात इंची इसका चौड़ाई है और यहाँ पे पाँच इंच रखना है। तो आप इसको कम कैसे करेंगे, तो ये बहुत ही आसान तरीका है। वीडियो को पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। तो इस तरह से आपको पहले यहाँ पे निशान लगाना है, जो कि यहाँ से गला का निशान ये यहाँ पे सिलाई होगा और ये निशान से ढाई इंच निशान लगाना है। यहाँ पे गला पाँच इंच इसका चौड़ाई बनेगा और यहाँ से फिर लाइनिंग खींच लेना है। यहाँ पर अपना अकॉर्डिंग आप रख सकते हैं। और ये देखिए यहाँ सिलाई लगाना है। उससे पहले आप यहाँ पे देखिए ये, ये वर्क दिया हुआ है, ये वर्क को दोनों को मिलाना है, फिर यहाँ पे सिलाई लगाना है। ये सिलाई लगाने के बाद आप इसको कटिंग करके निकाल सकते हैं, जो मार्जिन बच जाए, या फिर नहीं निकाल सकते, कोई ज़रूरी नहीं है। ये देखिए एक इस तरह से कपड़ा लेना है और एक बकरम को पेस्टिंग कर लेना है। ये बकरम गला बनाने का बकरम आता है, उसी को पेस्टिंग कर लेना है और ये इसको बीच सेंटर में कट लगाना है। और ये जो सिलाई लगाए थे और वो कट दोनों मिला के बीच में एक कच्चा सिलाई लगाना है। ये कच्चा सिलाई इसलिए कि जब आप गला में सिलाई लगाओगे तो आपका बकरम इधर उधर खिसकेगा नहीं। ये देखिए ये सिलाई लग चुका है और यहाँ से फिर सिलाई लगाना है। ये देखिए ये स्टोन का काम इधर दिया गया है, तो यहाँ से सिलाई लगाना है। जो स्टोन का वर्क दिया है उसके किनारे में भी सिलाई आप लगा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा गैप इसलिए मैं दिया हूँ कि वो आपको बाद में समझाऊंगा ताकि आपको समझ में आ जाएगा, क्योंकि इतना गैपिंग देना भी ज़रूरी है। आप नहीं दीजिएगा तो आपका गला भी ठीक से नहीं बन पाएगा। तो इस तरह से गैप देना थोड़ा सा ज़रूरी है, वो मैं बताऊंगा। ये देखिए ये सिलाई लग चुका है गले में। और ये जो बकरम है यहाँ से फिर इतना मार्जिन में कटिंग करके निकाल लेना है।
ये देखिए इतना कट हो चुका है। और फिर ये अंदर के कपड़ा को भी कटिंग करके निकाल लेना है। और इसमें हल्का हल्का कट लगाना है। ये कट बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये कट नहीं लगाओगे तो आपका गला ठीक से नहीं घूमेगा, इसलिए ये कट लगाना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद ये देखिए इसको अंदर की तरफ मोड़ना है और यहाँ पे सिलाई लगाना है। ये देखिए ये सिलाई लग रहा है यहाँ पे। इस वो जो थोड़ा सा मार्जिन मैंने बताया था कि क्यों रखना, यहाँ देखिए ये इसलिए रखना है कि ये जो बूट है, जो मतलब चाप बोला जाता है, वो ठीक से आपको बैठेगा नहीं। मान लीजिए आप अगर पूरे किनारे पे सिलाई लगाओगे और आपका स्टोन का वर्क रहेगा तो आपका जो चाप है वो ठीक से वहाँ पे नहीं बैठेगा, इसलिए आपको सिंगल बूट को इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो आपका जो सिंगल बूट नहीं रहेगा तो ये देखिए ये सिलाई लग चुका है। तो आप हल्का से मार्जिन छोड़ के गला बनाना। ये देखिए यहाँ पर फिर इसको मोड़ना है, इस तरह से मोड़ना है और यहाँ फिर सिलाई लगाना है। तो हल्का से फिर वो मार्जिन दीजिएगा तो आपका जो डबल बूट का रहेगा वो आपका सिलाई आसानी से लग जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना ना भूलें। ये देखिए यहाँ पर सिलाई लग चुका है और यहाँ पर देखिए फिनिशिंग कितना बढ़िया आ चुका है। और ऊपर साइड में देखिए इस तरह से आप फिनिशिंग गला बना सकते हैं।